हेलो एवरीवन, आज हम स्टार्ट कर रहे हैं आपकी Class 8 की हिंदी का Chapter 5 Chittiyon ki anoothi duniya, जिसके लेखक हैं आपके अरविंद कुमार सिंह। इस पार्ट में बताया गया है बच्चों की चिट्ठियों की जो उपयोगिता है, जो महत्व है, वो आज भी हमारे जीवन में बना हुआ है। चाहे कितने भी आपके संचार के साधन आ जाएं, चाहे वो कितने भी विकसित हो जाए, लेकिन जो संतुष्टि हमें पत्रों से मिलती है वो एसएमएस से कभी नहीं मिल सकती। तो आइए पढ़ते हैं इस कहानी को। पत्रों की दुनिया भी अजीबो-गरीब है और उसकी उपयोगिता हमेशा से बनी रही है। पत्र जो काम कर सकते हैं वह संचार का आधुनिकतम साधन नहीं कर सकता। पत्र जैसा संतोष फ़ोन या एसएमएस का संदेश कहाँ दे सकता है। तो पत्र को पढ़ के हमें जो संतोष मिलता है, जो संतुष्टि मिलती है, वो हमें कभी भी एसएमएस, फ़ोन या एसएमएस से नहीं मिलता। पत्रों को हम सालों साल संभाल के रखते हैं, याद के रूप में संभाल के रखते हैं, लेकिन जो एसएमएस होते हैं वो डिलीट हो जाते हैं या इधर उधर हो जाते हैं, पर पत्रों की जो संतुष्टि होती है वो किसी और चीज़ में नहीं होती। पत्र एक नया सिलसिला शुरू करते हैं और राजनीति, साहित्य तथा कला के क्षेत्र में तमाम विवाद और नई घटनाओं की जड़ भी पत्र होते हैं। दुनिया का तमाम साहित्य पत्रों पर केंद्रित है। आप दुनिया के कितने भी साहित्य देखें, कितने सारे जो साहित्य हैं वो हमारे पत्रों पर ही केंद्रित है और मानव सभ्यता के विकास में इन पत्रों ने अनूठी भूमिका निभाई है। पत्रों का भाव सब जगह एक सा है। तो पत्रों का जो भाव है, यानी उससे जुड़ी जो फीलिंग है, वो हर एक एज में या हर एक जगह एक समान होती है, भले ही उसका नाम अलग-अलग हो। पत्र को उर्दू में खत, पत्र को उर्दू में खत कहा जाता है, संस्कृत में पत्र कहा जाता है, कन्नड़ में कागद, तेलुगु में उत्तरम, जाबू और लेख तथा तमिल में कड़ित कहा जाता है। ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों, कई बार वन मार्क्स में आता है, जैसे कि लास्ट टू लास्ट ईयर आया था कि तेलुगु में पत्र को क्या कहा जाता है। ठीक है, तो आप इसे अंडरलाइन कर लेना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि उर्दू में खत का कहते हैं, संस्कृत में पत्र, कन्नड़ में कागद, तेलुगु में उत्तरम, जाबू और लेख, ठीक है, और तमिल में इसे कड़िक कहा जाता है। उसके बाद है कि पत्र यादों को सहेज कर रखते हैं, इसमें किसी को कोई संदेह नहीं। हर एक की अपनी पत्र लेखन कला है और हर एक के पत्रों का अपना दायरा। तो हर किसी के पत्र लिखने का अपना अपना एक दायरा होता है, अपनी अपनी एक कला होती है। दुनिया भर में रोज करोड़ों पत्र एक दूसरे को तलाशते तमाम तमाम ठिकानों तक पहुंचते हैं। तो आज भी इतना समय बीतने के बाद आज भी हमारे पास कितने सारे संचार है, लेकिन फिर भी आज भी कई सारे पत्र हैं जो अपना ठिकाना ढूंढते लोगों के पास पहुंचते हैं। अगर आंकड़े हम देखें तो भारत में ही रोज़ साढ़े चार करोड़ चिट्ठियाँ डाक में डाली जाती है। सोचिए, इतना संचार का साधन विकसित हो चुका है, लेकिन फिर भी आज भी जितने भी हमारे ऑफिशियल काम होते हैं वो तो आज भी चिट्ठियों के सहारे ही होते हैं, जो साबित करती है कि पत्र कितनी अहमियत रखते हैं। तो ये मतलब कितना बड़ा आंकड़ा आंकड़ा है कि आज भी हर रोज़ साढ़े चार करोड़ कम से कम चिट्ठियाँ डाक में डाली जाती हैं। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने सन 1953 में सही ही कहा था। तो पंडित जवाहरलाल नेहरू जो हमारे पहले प्रधानमंत्री थे, उनका उन्होंने बताया था कि हज़ारों सालों तक संचार का साधन केवल हरकारे यानी कि रनर्स या फिर तेज घोड़े रहे हैं। रनर्स का हरकारे होते हैं बच्चों, रनर्स यानी कि पहले के टाइम पे एक व्यक्ति होता था जो कि मतलब चिट्ठी लेके चलता था या दौड़ता था, फिर वो अगले व्यक्ति को देता था, फिर वो अगले व्यक्ति को देता था, इस तरह से चिट्ठियों को पहुंचाया जाता था। उसके बाद तेज घोड़े आए थे जो कि चिट्ठियों को इधर से उधर ले जाने का काम करते थे, यानी उसके द्वारा, घोड़े के द्वारा ले जाया जाता था। उसके बाद पहिए आए, पर रेलवे और तार से भारी बदलाव आए। तो पहले रनर्स इसका काम किया करते थे, फिर तेज घोड़े के द्वारा होने लगा। उसके बाद जब पहिए आ गए, रेलवे आ गया, तो उससे चीज़ें और ज़्यादा जल्दी जल्दी होने लगी। जैसे पहले के टाइम पे कोई लेटर पहुंचाने में शायद एक महीना दो महीना लग जाता था, उसके बाद जब घोड़े आ गए तो पंद्रह बीस दिन में काम होने लगा। लेकिन जब रेलवे आ गया तब तो ये काम बहुत जल्दी चार पाँच दिनों में होने लगा, ठीक है। तार ने रेलों से भी तेज गति से संवाद पहुंचाने का सिलसिला शुरू किया। अब टेलीफोन, वायरलेस और आगे रेडार दुनिया बदल रहा है। पिछली शताब्दी में पत्र लेखन ने एक कला का रूप ले लिया है। पिछली शताब्दियों की अगर हम बात करें तो पत्र लेखन ने एक कला का ही रूप ले लिया है। डाक व्यवस्था के सुधार के साथ पत्रों को सही दिशा देने के लिए विशेष प्रयास किए गए। पत्र संस्कृति विकसित करने के लिए स्कूली पाठ्यक्रम में पत्र लेखन का विषय भी शामिल किया, ताकि पत्र की ये जो हमारी अनोखी दुनिया है ये ख़त्म ना हो जाए, इसकी जो संस्कृति है ये विकसित होती रहे, आने वाली पीढ़ी तक भी पहुँचे। इसके लिए स्कूल में भी आपने देखा होगा कि पाठ्यक्रमों में यानी आपके सिलेबस में लेटर राइटिंग होता है, ठीक है, इंग्लिश में भी होता है और आपके हिंदी में भी होता है, ताकि हमें हमेशा ही पत्रों का महत्व पता रहे, ठीक है। भारत ही नहीं दुनिया के कई देशों में ये प्रयास चले और विश्व डाक संघ ने अपनी ओर से भी काफ़ी प्रयास करे, काफ़ी प्रयास किए। तो हमेशा से ही विश्व भर में इसके प्रयास किए जाते रहे हैं कि पत्र की जो ये हमारी संस्कृति है ये कहीं खो ना जाए। इसीलिए जो विश्व डाक संघ है उन्होंने क्या किया है कि 16 वर्ष से कम आयु वर्ग के, यानी 16 साल से जो कम उम्र के बच्चे हैं उनके लिए पत्र लेखन प्रतियोगिता आयोजित करने का सिलसिला सन 1972 से शुरू किया। तो बच्चों के लिए कंपटीशन होता है, ठीक है, लेटर लिखने का, ये 1972 से स्टार्ट हुआ है। यह सही है, यह सही है कि ख़ास तौर पर बड़े शहरों और महानगरों में संचार साधनों के विकास तथा अन्य कारणों से पत्रों की आवाजाही प्रभावित हुई है, पर देहाती दुनिया आज भी चिट्ठियों से ही चल रही है। तो ऐसा है कि शहरों में शायद उतनी पत्र आपको नहीं देखने के लिए मिले, लेकिन जो गाँव का आपका इलाका है, जो ये देहाती दुनिया है हमारी, वहाँ पे चिट्ठियों का चलन आज भी उतना ही है जितना पहले उसकी इम्पोर्टेंस थी, आज भी उतनी ही इम्पोर्टेंस है। फैक्स, ईमेल, टेलीफोन तथा मोबाइल ने चिट्ठियों की तेज़ी को रोका है, पर व्यापारिक डाक की संख्याएँ लगातार बढ़ रही हैं। तो ऐसा है कि आ, मतलब अब लोग उतना लेटर नहीं लिखते हैं, लेकिन अगर आप ऑफिशियल देखें तो ऑफिशियल्स में व्यापारिक डाक की अगर आप देखें तो उसमें जो संख्या है वो लगातार बढ़ रही है। हमें कभी भी कोई डॉक्यूमेंट देना होता है या कहीं भेजना होता है तो हम हमेशा से ही डाक व्यवस्था का ही सहारा लेते हैं, ठीक है। आज के टाइम पे भी जितने भी काम होते हैं वो आज भी ऑफिशियल होते हैं। जहाँ तक पत्रों का सवाल है, अगर आप बारीकी से देखें यानी बड़े ही ध्यान से देखें और उसकी तह तक जाएँ तो आपको ऐसा कोई नहीं मिलेगा जिसने कभी किसी को पत्र ना लिख ना लिखा। तो अगर आप अपने आसपास ही देखें या कभी ना कभी किसी ना किसी ने किसी को तो पत्र लिखा ही होता है, ठीक है। अगर हम अपने बड़ों से देखें, अगर आप अपने बड़ों को पूछें तो उन्होंने तो कई लेटर्स अपनों को लिखे होंगे। ना लिखा ना लिखाया हो या पत्रों का बेसब्री से जिसने इंतज़ार ना किया हो, ठीक है, तो किसी ना किसी ने लेटर ज़रूर लिखा होगा या बहुत बेसब्री से, ठीक है, इंतज़ार किया होगा लेटर आने का। हमारे सैनिक तो पत्रों का जिस उत्सुकता से इंतज़ार करते हैं उसकी कोई मिसाल ही नहीं। तो आज के टाइम पे भी जो हमारे सोल्जर्स हैं, जो सैनिक हैं, जो बॉर्डर पे तैनात रहते हैं, वो आज भी लेटर्स का वेट करते हैं, ठीक है। और उनकी जो उत्सुकता है मतलब उसका तो कोई जवाब ही नहीं है, क्योंकि कई बार वो ऐसी जगहों पे होते हैं जहाँ पर उतने अच्छे नेटवर्क्स नहीं होते हैं, तो उनकी जो फैमिली होती है वो उनको लेटर भेजती है और उसे पढ़ के उन्हें जो खुशी होती है मतलब अनबिलीवेबल, ठीक है। एक दौर था जब लोग पत पत्रों का इंतज़ार महीनों करते थे, पर अब वह बात नहीं। तो एक टाइम था जब महीनों तक पत्रों का इंतज़ार किया जाता था, क्योंकि पहले के टाइम पे इतने संचार तो थे नहीं, ठीक है। परिवहन साधनों के विकास ने दूरी बहुत घटा दी। पहले लोगों के लिए संचार का इकलौता साधन चिट्ठी थी। तो पहले के टाइम पे अगर किसी का हालचाल लेना है या किसी के घर कोई घटना हो जाती है तो सिर्फ चिट्ठी ही एक सहारा था जिसके द्वारा हम अपनी बात दूसरे तक पहुंचा पाते थे। और वो भी चिट्ठी पहुंचने में भी कई टाइम, मतलब कितना टाइम लग जाता था, कई बार महीनों लग जाते थे। आज और भी साधन विकसित हो चुके हैं, लेकिन आज तो हम एक सेकंड में कॉल कर सकते हैं, एक सेकंड में वीडियो कॉल कर सकते हैं। आज के तो बहुत सारे साधन हो गए, लेकिन फिर भी जो लेटर की इंपॉर्टेंस है वो कभी कम नहीं हो सकती। आज देश में ऐसे लोगों की कमी नहीं है जो अपने पुरखों की चिट्ठियों को सहेज और संजोकर विरासत के रूप में रखे हुए हों, या फिर बड़े-बड़े लेखक, पत्रकारों, उद्यमु उद्यमी, कवि, प्रशासक, सन्यासी या किसान, इन पत्र रचनाएं अपने आप में अनुसंधान का विषय है। तो आज भी अगर आप घरों में देखें तो बहुत से ऐसे लोग आपको मिल जाएंगे जिन्होंने अपने बड़ों की चिट्ठियों को संभाल के रखा है। इसके अलावा अगर हम पत्रकारों की या फिर लेखकों का पत्र, अगर पुराने समय का पत्र देखें तो इन सब के जो पत्र हैं वो अपने आप में ही एक रिसर्च का सब्जेक्ट है, ठीक है, अनुसंधान का विषय है। उसमें आपको इतनी सारी ज्ञान की बातें मिल जाएंगी, इतनी अच्छी चीज़ें उस टाइम के समाज के बारे में। अगर मान लीजिए आज से 1952 का आपको कोई लेटर मिलता है किसी का, ठीक है, आ, किसी राइटर का मिल जाता है या किसी कवि का मिल जाता है, तो उसमें आपको पता चलेगा कि उस टाइम का समाज कैसा था, आसपास चीज़ें कैसी चल रही थी, लोग कैसे हुआ करते थे। तो लेटर से हमें बहुत सारी जानकारी मिलती है, हम उस समय में जा पाते हैं जब वो लेटर लिखा गया था, ठीक है।
अगर आज जैसे संचार साधन होते तो पंडित नेहरू अपनी पुत्री इंदिरा गांधी को फ़ोन करते, पर तब पिता के पुत्र पुत्री के नाम नहीं लिखे जाते जो देश के करोड़ों लोगों को प्रेरणा देते हैं। तो नेहरू जी जब भी अपनी बेटी को पत्र लिखते थे तो वो लिखते थे पिता के पित, पिता के पत्र पुत्री के नाम, और वो जो लेटर्स होते थे वो करोड़ों लोगों को प्रेरणा देते थे, ठीक है। उसमें कई सारी ऐसी बातें होती थी जो हर किसी को प्रेरणा देने का काम करती थी। इसीलिए हमेशा से ही पत्रों की जो इम्पोर्टेंस है वो बनी रही है, ठीक है। पत्रों को तो आप सहेज कर रख लेते हैं, एसएमएस संदेश को आप जल्दी ही भूल जाते हैं। कितने संदेशों को आप सहेज कर रख सकते हैं। तमाम महान हस्तियों की तो आ, सबसे बड़ी यादगार या धरोहर उनके द्वारा लिखे गए पत्र ही है। तो हम एसएमएस तो हमारे डिलीट हो जाते हैं या हम उनको संभाल के नहीं रख पाते, लेकिन जो पत्र होते हैं उनको हम सालों साल संभाल के रख सकते हैं। जैसे कितने सारे महान हस्ती हैं, बड़े बड़े जो लोग हैं, जैसे हमारे महात्मा गांधी, उनके पत्र आज भी कई सारे संग्रहालयों में संभाल के रखे गए हैं, ठीक है, उनकी यादगार या उनके धरोहर के रूप में। उसके बाद है आपका कि भारत में इस श्रेणी में राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को सबसे आगे रखा जाता है। दुनिया के तमाम संग्रहालय जानी मानी हस्तियों के पत्रों का अनूठा संकलन भी संकलन भी है। यानी बहुत सारे आपको ऐसे म्यूज़ियम देखने के लिए मिल जाएंगे जहाँ पर आपको बहुत से लोगों के द्वारा लिखे गए पत्र देख, देखने को मिलेंगे। तमाम पत्र देश, काल और समाज को जानने समझने का असली पैमाना है। तो अगर किसी भी पत्र को आप देखें तो वो उस देश के बारे में, उस काल के बारे में, यानी उस टाइम पीरियड के बारे में और उस समय के समाज के बारे में कि समाज में क्या चल रहा था, उस टाइम के लोग क्या कैसे थे, ठीक है, इन सब को जानने में आपकी मदद कर सकते हैं। भारत में आज़ादी के पहले महासंग्राम के दिनों में जो कुछ अंग्रेज अफसरों ने अपने परिवारजनों को पत्र में लिखे, वे आगे चलकर बहुत महत्व की पुस्तक तक बन गए। तो पहले के टाइम पे जो लेटर्स लिखे गए उसमें से बहुत सारे जो लेटर है वो बहुत सारी बुक्स में भी डाले गए, ठीक है, वो आज के टाइम पे हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट बुक बन चुकी है हिस्ट्री की। इन पत्रों ने साबित किया कि यह संग्राम कितनी ज़मीनी मजबूती लिए हुए था। महात्मा गांधी के पास दुनिया भर से तमाम पत्र केवल महात्मा गांधी इंडिया लिखे आते थे। तो ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट है कि महात्मा गांधी के लिए जो भी लेटर आता था उस पर सिर्फ उनका नाम लिखा होता था और नीचे लिखा होता था मतलब इंडिया, ठीक है, महात्मा गांधी इंडिया। और वे जहाँ भी रहते थे, यानी महात्मा गांधी क्योंकि वो तो अलग अलग जगहों पर विजिट करते रहते थे हमेशा अलग अलग आंदोलन में, तो वो जहाँ भी होते थे वहाँ तक पहुँच जाते थे, उनके जो पत्र थे वो वहाँ तक पहुँच जाते थे। आज़ादी के आंदोलन की कई अन्य दिग्गज हस्तियों के साथ भी ऐसा ही था। गांधी जी के गांधी जी के पास देश दुनिया से बड़ी संख्या में पत्र पहुंचते थे। तो गांधी जी के पास अपने देश से, इसके अलावा पूरे वर्ल्ड से बहुत सारे लेटर्स आया करते थे, पर पत्रों का जवाब देने के मामले में उनका कोई जोड़ नहीं था। यानी जैसे ही उनको लेटर मिलता था वो उसका आंसर भी तुरंत देते थे, मतलब इतने एक्टिव थे वो। कहा जाता है कि जैसे ही उन्हें पत्र मिलता था उसी समय वे उसका जवाब भी लिख देते थे।
अपने हाथों से ही ज़्यादातर पत्रों के जवाब देते थे और हमेशा ही लेटर को पढ़ के वो अपने हाथ से खुद से, ऐसा नहीं था कि किसी से लिखवा देते थे, वो खुद से उस लेटर का आंसर दिया करते थे। और जब लिखते लिखते उनका दाहिना हाथ यानी राइट हैंड जब उनका दर्द करने लगता था तो वो बाएं हाथ से लिखने में जुट जाते थे। महात्मा गांधी ही नहीं, आंदोलन के तमाम नायकों के पत्र गांव-गांव में मिल जाते हैं। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो उस टाइम के आंदोलन में जो भी लोग रहे हों उन लोगों के पत्र भी अगर गांव-गांव में देखने के लिए मिल जाते हैं, ठीक है, जो उस समय के समाज का वर्णन करते हैं। पत्र भेजने वाले लोग उन पत्रों को किसी परिस्थिति पत्र से कम नहीं मानते। परिस्थिति पत्र यानी प्रशंसा पत्र से, ठीक है, उनकी तारीफ का लेटर ऐसा लगता है। और कई लोगों ने तो उन पत्रों को फ्रेम करा कर रख लिया है। बहुत से लोगों ने अब उनकी याद में जो लेटर्स होते थे उनको फ्रेम करवा के भी रख लिया है अपने घर में। यह है पत्रों का जादू। यही नहीं, पत्रों के आधार पर ही कई भाषाओं में जाने कितनी किताबें लिखी जा चुकी हैं। वास्तव में पत्र किसी दस्तावेज से कम नहीं। तो जो पत्र होते हैं वो हमारे किसी दस्तावेज से कम नहीं होते हैं। पंत के 200 पत्र बच्चन के नाम, ठीक है, पंत के हमारे 200 पत्र बच्चन के नाम और निराला के पत्र हमको लिखियो है कहा तथा पत्रों की आईने में दयानंद सरस्वती समेत कई पुस्तकें आपको मिल जाएंगी। तो ये सब, ये सारी पुस्तकें आपको देखने के लिए मिल जाएंगी जो कि पत्रों के बेस पे लिखी गई है। कहा जाता है कि प्रेमचंद्र खास तौर पर नए लेखकों को बहुत प्रेरक जवाब देते थे तथा पत्रों के जवाब में वे मुस्तैद रहते थे, यानी बिल्कुल एक्टिव रहते थे। इस प्रकार नेहरू और गांधी के लिखे गए रविंद्रनाथ टैगोर के पत्र भी बहुत प्रेरक हैं। तो जो भी महान हस्तियाँ एक दूसरे को लेटर लिखती थी, मान लीजिए कि अगर उस टाइम पे जन वो ये संचार के साधन होते, कॉल वगैरह होते, तो उनके द्वारा बात जो की जाती थी या फिर जो भी संदेश दिए जाते थे शायद हमको नहीं पता चलते, ठीक है, पूरी दुनिया को नहीं पता चलते और हमें उतनी प्रेरणा भी नहीं मिलती। लेकिन इन सारे लेटर्स की वजह से, इन चिट्ठियों के जादू, इन चिट्ठियों का जादू ही है जिसकी वजह से हमें इतनी प्रेरणा मिलती है, ठीक है। उसके बाद है आपका कि टैगोर ने, टैगोर के भी सन 1915 से लेके 1941 के बीच के समाचार का संग्रह प्रकाशित हुआ, जिसमें बहुत से नए तथ्य और उनकी मनोदशा का लेखा जोखा मिलता है। पत्र व्यवहार की परंपरा भारत में बहुत पुरानी है। जो हमारे यहाँ पर ये पत्र व्यवहार है यानी लेटर एक दूसरे को भेजना, ये काफ़ी पुराना चला आ रहा है, पर इसका असली विकास आज़ादी के बाद ही हुआ। तमाम सरकारी विभागों की तुलना में सबसे ज़्यादा गुडविल डाक विभाग की ही है। इसकी एक वजह यह भी है कि यह लोगों को जोड़ने का काम करता है। तो सबसे ज़्यादा जिसने तारीफ़ बटोरी या जिसने सबसे ज़्यादा अच्छा काम किया वो था हमारा डाक विभाग, क्योंकि ये दो लोगों को या दो से ज़्यादा लोगों को जोड़ने का काम करता था। घर घर तक इसकी पहुंच है। सं, संचार के तमाम उन्नत साधनों के बाद भी चिट्ठी पत्री की हैसियत बरकरार है, यानी इतने सारी संचार के साधन आने के बाद भी जो चिट्ठी का जो महत्व होता है वो आज भी बरकरार है। शहरी इलाकों में आलीशान हवेलियाँ हों या फिर झोड़ी पट झोपड़ी पट्टियों में रह रहे लोग, दुर्गम जंगलों में, जंगलों से घिरे गांव हो या फिर बर्फबारी के बीच रहे पहाड़ों के लोग, समुद्र तट पर रह रहे मछुआरे हों या फिर रेगिस्तान की डंडियों में रह रहे लोग, आज भी खेतों का आज भी खतों का ही सबसे अधिक बेसब्री से इंतज़ार होता है। तो चाहे कहीं के भी लोग हों, चाहे वो शहर के लोग हों, गांव के लोग हों या किसी जंगल के लोग हों, हर कोई ख़तों का बहुत ज़्यादा इंतज़ार करता है। ख़त यानी कि पत्रों का बहुत ज़्यादा इंतज़ार करता है। एक दो नहीं, करोड़ों लोग ख़तों और अन्य सेवाओं के लिए रोज़ भारतीय डाकघरों के दरवाजे तक पहुंचते हैं। हर रोज़, आज के टाइम पे भी हर रोज़ करोड़ों लोग, एक दो लोग नहीं, करोड़ों लोग डाकघरों तक पहुंचते हैं, ठीक है, उसके दरवाजे तक। और इसकी बहुआयामी भूमिका नज़र आ रही है। दूर देहात में लाखों गरीब घरों में चूल्हे मनी ऑर्डर अर्थव्यवस्था से ही चलते हैं। तो डाक व्यवस्था के द्वारा ही मनी ऑर्डर्स भी चलते हैं, ठीक है। जो मनी ऑर्डर्स होते हैं ना, पैसे भेजने का काम, वो भी आजकल मतलब पहले से ही चलता आ रहा है और इसकी वजह से ही बहुत से जो घर हैं वहाँ पर पैसे चलते हैं। अगर डाक चूल्हे जलते हैं, सॉरी, उसकी वजह से ही उनके घर में चूल्हे जल पाते हैं। गांव या गरीब बस्तियों में चिट्ठी या मनी ऑर्डर लेकर पहुंचने वाला डाकिया देवदूत के रूप में देखा जाता है, क्योंकि उस डाकिए की वजह से ही उनके घर पैसा पहुंचता है और फिर वो अपने घर की ज़रूरतें, अपने बच्चों की ज़रूरतें पूरी कर पाते हैं। इसीलिए किसी भी डाकियों को देवदूत से कम नहीं समझा जाता है, क्योंकि वो अपने अपनों का लेटर लेके आता है, ठीक है, अपने अपनों द्वारा पहुंचाई गई पैसे लेके आता है, जिससे उनका घर परिवार चलता है। तो ये था आज का आपका चैप्टर। आई होप आपको अच्छा लगा हो। नेक्स्ट वीडियो में बच्चों हम लोग इसके क्वेश्चन आंसर करेंगे, ठीक है। Thank you so much.